तीसरा दिन, विश्वामित्र का आगमन और ताड़का वध कहानी। तीसरे दिन अयोध्या में ऋषि विश्वामित्र का आगमन होता है। वह राजा दशरथ से राम और लक्ष्मण को अपने साथ जंगल में लेकर जाने का अनुरोध करते हैं, ताकि वे राक्षसी ताड़का का वध कर सकें, जो वनवासियों और ऋषियों को परेशान कर रही है। दशरथ पहले अनिच्छुक होते हैं, लेकिन विश्वामित्र की बात मानकर राम और लक्ष्मण को उनके साथ भेजते हैं। राम और लक्ष्मण विश्वामित्र के साथ दंडकारण्य के जंगल में जाते हैं। वहां ताड़का का आतंक फैला हुआ है। राम ताड़का का सामना करते हैं और एक शक्तिशाली बाण से उसका वध कर देते हैं। यह दिन राम की वीरता और धर्म की रक्षा के संकल्प को दिखाता है। मुख्य बिंदु, ऋषि विश्वामित्र का अयोध्या आगमन, राम और लक्ष्मण का वनगमन, ताड़का वध और राम की वीरता का प्रदर्शन।